हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव शर्मा आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपना यूट्यूब चैनल गार्डनर राजीव पे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि नर्सरी से जब भी आप कोई प्लांट ख़रीदते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मैंने दो प्लांट ख़रीदे हैं। एक सफ़ेद कलर का हिबिस्कस जिसे उड़हल भी बोलते हैं, और आप देख सकते हैं इसकी पत्तियाँ कितनी हरी भरी हैं। ये ज़रूरी बात है जो देखने चाहिए लोगों को प्लांट्स खरीदते समय। पौधे बिल्कुल हेल्दी होनी चाहिए, किसी भी प्रकार के पत्तियों में पीलापन नहीं आनी चाहिए, उसके तने हेल्दी होने चाहिए और कोई पत्ता में कीड़ा नहीं लगा हुआ होना चाहिए, नहीं तो आपके प्लांट ख़राब हो सकते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये बिल्कुल हेल्दी प्लांट है, इसमें कलियां भी आई हुई हैं और फ्लावर भी खिले हुए हैं। ये हाइब्रिड प्रकार का सदाबहार का पौधा है। दूसरी बात, नीचे से इसके मेन रूट बाहर नहीं निकले हुए होने चाहिए, क्योंकि वो बाहर निकलने के बाद सूख जाते हैं और वो सड़ने लगते हैं, जिससे आपके पौधा ख़राब हो सकता है। तो ये ध्यान देने योग्य बातें हैं। कभी भी नर्सरी से पौधा खरीदे तो नीचे ज़रूर देखें कि उसका रूट्स बाहर है या नहीं। जैसा कि इसमें दिखाया गया है, ये हिबिस्कस का प्लांट है। इसके भी रूट्स कुछ बाहर आ गए हैं, लेकिन वो थोड़े से हैं, इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगी। मेन रूट्स जो होते हैं वो बाहर नहीं होने चाहिए। ये भी काफ़ी हेल्दी प्लांट हैं। आप देख सकते हैं इसकी सारी पत्तियां हरी भरी हैं, कहीं भी पीली कलर का पत्ती दिखाई नहीं दे रही और इसमें बड्स भी आए हुए हैं। प्लांट्स जब भी खरीदे तो उसमें फूल के साथ साथ बड्स भी होने ज़रूरी हैं, सिर्फ फूल खिला हुआ पौधा नहीं लेना चाहिए। और भी कई बातें हैं जो मैं अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।